Hello guys, welcome back to our YouTube channel जिसका नाम है JKEXAM INSIGHTS। गाइस, आज की वीडियो में मैं लाया हूँ current affairs जो पार्ट सेकंड होगा फॉर जून मंथ। ठीक है, पार्ट वन में इससे पहले अपलोड कर चुका हूँ। आज के सेशन में हम पार्ट सेकंड की बात करेंगे जो मेनली फोकस करेगा सेकंड वीक ऑफ जून। तो अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी वीडियोस आपको रेगुलर मिलती रहें। और मैं current affairs की अब, ए, कोशिश करूँगा कि जो जून मंथ है जल्दी से जल्दी ख़त्म कर सकूँ आने वाले एक हफ़्ते के अंदर, और उसके बाद हम जुलाई स्टार्ट कर दें ताकि हम स्पीड पकड़ लें, ताकि हम जुलाई भी साथ में ही कवर करते रहें। ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं आज के current affairs की। सबसे इंपॉर्टेंट जो स्टार्ट करते हैं वो है Raimona and Dehing Patkai became the sixth and seventh national park of Assam. तो असम ने अभी क्या करा है, असम गवर्नमेंट ने अभी दो नए नेशनल पार्क डिक्लेयर हुए हैं असम में, जिनका नाम है रायमोना एंड दिहिंग पटकाई। ठीक है, ये सिक्स्थ और सेवन्थ नेशनल पार्क बने हैं असम के। इससे पहले जो पांच नेशनल पार्क हैं असम में, मैं उनके बारे में भी आपको बता देता हूँ। एक है काजीरंगा नेशनल पार्क, बहुत ज़्यादा फेमस नेशनल पार्क है। आप अगर इसके बारे में जानते हैं तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं कि काजीरंगा नेशनल पार्क जो है वो किस आ, मतलब स्पीशीज़ के लिए फ़ेमस है। ठीक है, तो ये ज़रूर बताएं। एक है काजीरंगा, उसके बाद आता है मानस नेशनल पार्क, फिर है नमेरी नेशनल पार्क, फोर्थ है Orang national park and last में है दिब्रू सैखोवा नेशनल पार्क। ठीक है, ये पांच पहले एग्जिस्ट करते थे और अभी दो नए अनाउंस हुए हैं या दो नए नेशनल पार्क बनाए गए हैं इन असम, और उनका नाम है रायमोना और दिहिंग पटकाई नेशनल पार्क। ठीक है, तो नेक्स्ट खबर पे चलते हैं। अभी आठ जून को वर्ल्ड ओशंस डे मनाया जाता है। ठीक है, एवरी ईयर हम आठ जून को वर्ल्ड ओशंस डे मनाते हैं, सात जून को हम वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे मनाते हैं और आठ जून को होता है वर्ल्ड ओशंस डे। ठीक है, और इस बार इसका थीम था the ocean life and livelihood. ठीक है, मैं दोबारा रिपीट कर देता हूँ, इस बार इसका थीम था the ocean life and livelihood. और ये दिन हमने मतलब कब से स्टार्ट किया है, कब से इसको कंटिन्यूसली मना रहे हैं, वो ईयर था नाइनटीन नाइन्टी टू में ये पहली बार मनाया गया था और तब से हम इसको कंटिन्यूसली मतलब सेलिब्रेट कर रहे हैं every year on eighth of June. और इंडिया जो इंडिया ने मतलब इसी के रिलेटेड इंडिया ने एक मतलब कमिटमेंट कर रखी है कि इंडिया जो सिंगल यूज़ प्लास्टिक है, आपको पता ही है, वो जब मतलब पानी में पहुंच जाता है, ओशंस में पहुंचता है, तो वो ओशंस में जो आ, मतलब जितने भी रहते हैं ओशन की जो भी वहाँ पे फिशेस हो गई, टर्टल्स हो गए और जितने भी टाइप की वहाँ पे डाइवर्सिटी है ओशंस में, उनके लिए काफ़ी प्रॉब्लमेटिक हो जाता है वो। तो इसलिए इंडिया ने ये मतलब कमिटमेंट ले रखी है कि इंडिया सिंगल यूज़ प्लास्टिक को मतलब ख़त्म ख़त्म करेगा इंडिया से यूज़ से मतलब उसको बाहर कर देगा कि इंडिया में उसके बाद यूज़ नहीं होगा single use plastic by 2022। Single use plastic जैसे पॉलीथीन वगैरह हो गए जो हम मतलब एक ही बार यूज़ करते हैं, रीयूज़ नहीं करते उन्हें, तो वो चीज़ों को। और ये जो डेकेड है ना 2021 से लेके 2030 तक, इसको यूनाइटेड नेशन ने decade of ocean science for sustainable development भी डिक्लेयर कर रखा है इस डिकेड को 2021 टू 2030 जो हमारा करंट डेकेड है इस वक्त जिस डेकेड में हम हैं, इसको उन्होंने डिक्लेयर कर रखा है UN decade of ocean science for sustainable development. ठीक है, तो नेक्स्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ पे चलते हैं, वो है कि इंडिया अभी रिसेंटली यूएन इकोसॉक का मेंबर बनाया गया। You India has been elected to UN ECOSOC for term 2022 to 2024। ठीक है, तीन साल का पीरियड होगा इंडिया का यहाँ पे इकोसॉक। इकोसॉक सबसे पहले मैं बता दूँ, ECOSOC stands for UN economic and social council. ठीक है, ये थोड़ा यहाँ शॉर्ट फॉर्म मतलब कर्सिव राइटिंग में लिखा गया है। UN economic and social council इसकी फुल फॉर्म है। और ये यूएन के मेन जो मतलब बॉडीज़ है ना, जो छः बॉडीज़ हैं उनका एक पार्ट है। ठीक है, तो इंडिया एशिया पैसिफिक कैटेगरी में चूज़ किया गया, इलेक्ट हुआ है along with Afghanistan, Kazakhstan and Oman. ठीक है, ये तीन इंडिया के साथ और एशिया पैसिफिक कैटेगरी से तीन ये अलग नेशंस हैं जो यूएन इकोसॉक में इलेक्ट हुए हैं अभी। और इंडिया इस वक्त आपको पता ही है कि नॉन परमानेंट मेंबर भी है सिक्योरिटी काउंसिल का, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का, और उस सिक्योरिटी काउंसिल का इंडिया प्रेसिडेंट बनेगा अगस्त मंथ में। ठीक है, अगस्त मंथ में यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का इंडिया प्रेसिडेंट भी बनने वाला है। मैं अभी आपको थोड़ा इकोसॉक के बारे में बता देता हूँ, यूएन इकोसॉक की इन्फॉर्मेशन। इसमें 54 मेंबर्स होते हैं, जो यूनाइटेड नेशन की जनरल असेंबली होती है ना, दुनिया का पार्लियामेंट कहा जाता है उसे, तो वहाँ पे दुनिया के हर कंट्री से जो भी यूएन के मेंबर हैं वहाँ पे उनके रिप्रेजेंटेटिव्स या वहाँ के लीडर्स आके बैठते हैं और जो भी दुनिया के सामने जो भी प्रेसिंग इश्यूज़ होते हैं उनको डिस्कस करते हैं। तो वो उसे दुनिया का पार्लियामेंट भी कहा जाता है यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली को। तो वो इकोसॉक के मेंबर्स को इलेक्ट करती है फॉर थ्री इयर्स पीरियड के लिए। और ये 1945 में इस्टेब्लिश हुआ था यूएन इकोसॉक, और इसके हेडक्वार्टर्स है न्यूयॉर्क में। ठीक है, ये सारा था यूएन इकोसॉक के बारे में। और इंडिया अभी यूएन इकोसॉक का मेंबर बना है फॉर टर्म जो 2022 से स्टार्ट होगी और 2024 तक चलेगी। अभी इसी के बारे में बात करते हैं। अभी मैं यूएन जनरल असेंबली के बारे में बात कर रहा था। तो अभी क्या हुआ है कि फॉरेन मिनिस्टर ऑफ मालदीव्स के, मालदीव एक आइलैंड नेशन है, मैं पहले भी बता चुका हूँ इंडियन ओशन में, और स्मॉलेस्ट आइलैंड नेशन है मालदीव्स इन इंडियन ओशन। तो वहाँ के जो फॉरेन मिनिस्टर हैं अब्दुल्ला शाहिद जी, वो नेक्स्ट प्रेसिडेंट होंगे यूएन जनरल असेंबली के, जो सेवेंटी सिक्स्थ यूएन जनरल असेंबली होंगी उसके प्रेसिडेंट होंगे अब्दुल्ला शाहिद, जो फॉरेन मिनिस्टर हैं मालदीव्स के। ठीक है, और पहली बार कोई मतलब मालदीव से कोई इंसान अपॉइंट होके यूएन जनरल असेंबली का प्रेसिडेंट बना है, और उनका नाम है अब्दुल्ला शाहिद, और उनकी टर्म होगी फॉर 2021 से लेके 2022 तक।
तो अगर आपको पता है कि करंट कौन है इस वक्त यूएन जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट या seventy fifth UN general assembly के प्रेसिडेंट कौन है, तो मैं चाहूँगा कि आप करंट कमेंट बॉक्स में उनका नाम ज़रूर लिखें प्लीज़, ठीक है। और ये क्या होता है कि जनरल असेंबली की जो प्रेसिडेंसी होती है ना, ये एनुअल बेसिस पे होती है, एनुअल बेसिस पे रोटेट करती है। एक साल के लिए इसका प्रेसिडेंट अपॉइंट किया जाता है, उसके बाद वो चेंज हो जाते हैं, ठीक है। और इनके जो चीफ ऑफ स्टाफ होंगे ना, वो एक इंडियन है जो इंडिया के डेप्यूटी परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं एट यूएन, ठीक है। डेप्यूटी, डेप्यूटी मतलब जो दूसरे लेवल के हैं, एक होते हैं टॉप लेवल के, डेप्यूटी मतलब उनसे जो सेकंड लेवल पे हैं, वो इनके चीफ ऑफ स्टाफ होंगे और उनका नाम है के नागराज नायडू, ठीक है। के नागराज नायडू उनका नाम है और वो इनके चीफ ऑफ स्टाफ होंगे। तो अगर आपको ये भी पता है कि इंडिया के परमानेंट, मेन परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव कौन है इस वक्त यूएन में, तो आप उनका नाम भी ज़रूर एक बार कमेंट बॉक्स में लिख के बताएँ, ठीक है। और अगर नहीं पता है तो फिर भी एटलीस्ट कमेंट कर दें कि आप बता दें, मैं आपको बता दूंगा अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तो ज़रूर एक बार कमेंट बॉक्स में बता देंगे उनका नाम क्या है जो seventy fifth UN general assembly के प्रेसिडेंट हैं और जो इंडिया के परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव हैं एट यूएन, यूनाइटेड नेशंस। तो नेक्स्ट खबर पे चलते हैं, इंटरपोल। इंटरपोल ने अभी एक ग्लोबल डेटाबेस मतलब लॉन्च, लॉन्च किया है जिसका नाम है आई फैमिलिया, ठीक है। और ये आई फैमिलिया किस चीज़ में मतलब फोकस करेगा, ये करेगा कि जो मिसिंग पर्सन्स होते हैं उनको ये ढूंढने में पुलिस की हेल्प करने वाला है बाय उनके using their DNA, family DNA को यूज़ करके। तो उन जो लोग खो गए हैं तो वो जो केसेस होते हैं काफ़ी ज़्यादा पेंडिंग केसेस होते हैं, क्योंकि का, काफ़ी लोग मिसिंग हो जाते हैं, कोई कुछ किडनैप हो जाते हैं ह्यूमन ट्रैफिकिंग की वजह से, तो उन चीज़ों को सॉल्व करने में ये इंटरपोल की मदद करने वाला है, ठीक है। तो इंटरपोल के अभी तक 194 मेंबर्स हैं, इंडिया भी उसका मेंबर है, 194 मेंबर्स हैं और इसके हेडक्वार्टर्स हैं लियोन में। लियोन एक सिटी है जो फ्रांस में है, फ्रांस में है लियोन, और लॉइन बोलो लियोन बोलो। और ये 1923 में सेटअप हुआ था, एस्टैब्लिश हुआ था इंटरपोल 1923 में, ठीक है। तो नेक्स्ट खबर पे चलते हैं, इंडिया स्लिप्स टू स्पॉट, यहाँ स्पोर्ट्स नहीं आएगा, सॉरी ये स्पॉट आएगा। India slips to spot to rank 117 on seventeenth sustainable development goals adopted as 2030 agenda. तो जो 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स अडॉप्टेड जो 2030 तक हमें कंप्लीट करने हैं, अचीव करने हैं, उसमें इंडिया वन सेवनटीन्थ रैंक पे आया है। तो ये काफ़ी मतलब इंडिया काफ़ी नीचे लाई करता है। और इंडिया का ओवरऑल स्कोर यहाँ पे है 61.9 आउट ऑफ 100, आउट ऑफ 100 इंडिया को 61.9 स्कोर मिला है। और इस रिपोर्ट में ये बताया गया है कि झारखंड और बिहार जो है ना, वो इंडिया में से जितनी भी स्टेट्स हैं या यूनियन टेरिटरीज़ हैं, उसमें से झारखंड और बिहार, बिहार सॉरी सबसे लीस्ट प्रिपेयर्ड है इन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को मीट करने तक, मतलब वो अभी सबसे पीछे चल रहे हैं। वहाँ पे सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स की बात करें तो वो सबसे पीछे हैं। वहाँ पे जो स्टेप्स मतलब इस डायरेक्शन में अभी तक बिल्कुल ही कम लिए गए हैं, जो हमें ट्वेंटी थर्टी तक अचीव करने हैं। और जो टॉप पे हैं states as expected Kerala, Himachal Pradesh और चंडीगढ़ जो यूटीज़ में आती है, ये सबसे बेस्ट प्रिपेयर्ड है उन सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को मीट करने के लिए बाय ट्वेंटी थर्टी ठीक है? और इंडिया एक और बात बता दूँ, इंडिया साउथ एशिया की फोर्टी फोर कंट्रीज़ से भी नीचे आता है, जैसे भूटान, नेपाल, श्रीलंका, बांग्लादेश, ये सारी कंट्रीज़ भी इंडिया से ऊपर रैंक है। तो मतलब आप देख लीजिए कि इंडिया को मतलब इंडियन गवर्नमेंट को यहाँ कितने ज़्यादा मतलब स्ट्रॉन्ग स्टेप्स लेने हैं और कितना गैप कवर करना है। तो वहाँ पे मतलब ये स्टेट्स को भी साथ साथ इन चीज़ों को मतलब पॉलिसीज़ जब फॉर्मुलेट होती हैं तो इन चीज़ों को ध्यान में रख के पॉलिसीज़ फॉर्मुलेट करनी चाहिए ताकि हम साथ साथ ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को भी मीट करें और यही चीज़ हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट को भी ध्यान रख के पॉलिसीज़ फॉर्मुलेट करनी चाहिए। ठीक है? तो यूएन की एक और खबर आ चुकी है, आपको पता ही है इस वक्त यूनाइटेड नेशन के चीफ कौन है, सेक्रेटरी हैं, उनका नाम है एंटोनियो गुटेरेस। ठीक है, एंटोनियो गुटेरेस, उनकी सेकंड टर्म के लिए उनको अप्रूवल मिल चुका है कि वो दोबारा वही चीफ बनेंगे यूनाइटेड नेशंस के, सेक्रेटरी जनरल बनेंगे। और उससे पहले ये सेक्रेटरी जनरल बने थे 2017 में। ठीक है, तो इनकी अभी सेकंड टर्म दोबारा स्टार्ट होगी। और ये फॉर्मर पीएम है पोर्तुगल के, पोर्चुगल बोल लो, पोर्तुगल बोल लो, जो आप मतलब जैसे प्रोनाउंस करते हैं, तो मैं तो पोर्चुगल बोलता हूँ, पोर्चुगल। तो पोर्चुगल किस चीज़ के लिए फेमस है, मैं तो वो यही कहूँगा कि मतलब वहाँ पे एक ऐसा खिलाड़ी वहाँ से बिलोंग करता है जो मतलब जिसे दुनिया का सबसे बेस्ट प्लेयर भी कहा जाता है फुटबॉल में, क्रिस्टियानो रोनाल्डो, तो काफ़ी लोगों को पता होगा। और पोर्तुगल की अगर आपको कैपिटल पता है तो मैं बता देता हूँ, अगर आपको नहीं पता है तो वो है लिस्बन। ठीक है, पोर्तुगल की कैपिटल है लिस्बन। और तो एंटोनियो गुटेरेस सेकेंड टर्म मतलब दोबारा यूएन चीफ रीअपॉइंट किए गए हैं सेक्रेटरी जनरल। और अभी इलेक्शन कमीशन के बारे में बात कर लेते हैं। तो अभी क्या हुआ है कि नए इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट हुए हैं, उनका नाम है अनूप चंद्र पांडे। ठीक है, अनूप चंद्र पांडे नए इलेक्शन कमिश्नर अपॉइंट हुए हैं। और आपको इलेक्शन कमीशन के बारे में बता दूं, ये थ्री मेंबर बॉडी है, जो मतलब जिसमें से एक चीफ इलेक्शन कमिश्नर होता है और दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं सिर्फ। और जो एक होता है उसे चीफ इलेक्शन कमिश्नर कहा जाता है, जो हेड होता है इलेक्शन कमीशन का, और जो दो उसके साथ उसको जो असिस्ट करते हैं उन्हें सिर्फ हम इलेक्शन कमिश्नर कहते हैं। तो अनूप चंद्र पांडे जी अभी नए इलेक्शन कमिश्नर बने हैं। तो जो हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं उनका नाम है सुशील चंद्रा जी। ठीक है, सुशील चंद्रा जी हमारे करंट चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं। और राजीव कुमार जो हैं, वो जो तीसरा इंसान बच गया वो है राजीव कुमार जी, उनका नाम, वो भी तीसरे मतलब वो अदर इलेक्शन कमिश्नर है। जो दो इलेक्शन कमिश्नर होते हैं उनमें से एक है अनूप चंद्र पांडे जी और दूसरे हैं राजीव कुमार जी। ठीक है, और जो हमारे वो हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर, उनका नाम है सुशील चंद्र। और आर्टिकल 324 जो है ना of Indian constitution, that deals with the election commission of India, article 324। एक सेकेंड, हाँ, 324 आर्टिकल तो ये डील करता है with election commission of India. Okay, तो सॉरी, हाँ नेक्स्ट चलते हैं। अभी एक कंट्री है जिसका नाम है एल सेल्वाडोर, ठीक है। एल सेल्वाडोर एक कंट्री है जिसने बिटकॉइन को अप्रूवल दे दिया है कि आप वहाँ पे बिटकॉइन यूज़ कर सकते हैं for purchasing and selling anything. तो वहाँ पे बिटकॉइन का यूज़ लीगल कर दिया गया है एल सेल्वाडोर की गवर्नमेंट ने। और एल सेल्वाडोर के बारे में बता दूँ, वहाँ की कैपिटल है सैन सेल्वाडोर और वहाँ की करेंसी है डॉलर, ठीक है। तो इसमें जस्ट एक यही क्वेश्चन बन सकता है कि कौन सी अभी रिसेंटली कौन सी कंट्री थी जिसने बिटकॉइन को लीगली मतलब यूज़ करने के लिए डिसीजन लिया था, तो उसका नाम आपको यही आएगा एल सेल्वाडोर। या फिर ये पूछा जा सकता है कि उसकी कैपिटल क्या है, वो मैंने अभी बता दिया आपको, और वहाँ की करेंसी अगर पूछी गई तो वो है डॉलर, ठीक है। तो नेक्स्ट चलते हैं, वो है मेगन मार्कले के बारे में, जो डचेस ऑफ ससेक्स भी हैं, ठीक है। तो उन्होंने अपनी नई फर्स्ट चिल्ड्रन बुक रिलीज़ की है जिसका नाम है द बेंच. मेगन मार्कले काफ़ी फेमस नेम है इंग्लैंड में, आपको पता होगा, जो शायद प्रिंस हैरी की वाइफ हैं, पता नहीं है प्रिंस विलियम की हैं, किसी की हैं, तो वो मतलब वहाँ पे रॉयल ख़ानदान से बिलोंग करती हैं। तो उन्होंने अपनी नई फर्स्ट चिल्ड्रन बुक लॉन्च की है जिनका नाम है द बेंच, जिस बुक का नाम है द बेंच, ठीक है। अभी आगे चलते हैं। ई आई यू की, ई आई यू की फुल फॉर्म है इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट, ठीक है। इन्होंने ग्लोबल लिवेबिलिटी रैंकिंग्स लॉन्च की हैं for 2021, economist intelligence unit E I U, ठीक है। इन्होंने ये रैंकिंग्स लॉन्च की हैं इस साल के लिए, और इन्होंने बताया है कि ऑकलैंड जो न्यूजीलैंड में लाई करता है ऑकलैंड, वो मोस्ट लिवेबल सिटी है इन द वर्ल्ड. उसको सबसे हाईएस्ट रेटिंग मिली है for being, being a liveable city. वहाँ पे मतलब इतनी ज़्यादा अच्छी फैसिलिटीज़ होंगी, तो इसलिए इस वजह से उसको number one, number one rank मिला है for a most liveable city. और जो वर्ल्ड्स लीस्ट लिवेबल सिटी है उसका नाम है दमास्कस, ठीक है। तो आप एक चीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में अगर वीडियो देख रहे हैं तो एक चीज़ ज़रूर बताइएगा कि ई आई यू जो है वो कहाँ की बेस्ड ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है, इसके हेडक्वार्टर्स यहाँ ये कौन सी कंट्री में लोकेटेड है, तो आप इतना ज़रूर बता दीजिएगा। नेक्स्ट खबर है वो है आरबीआई से रिलेटेड। तो आरबीआई के अभी नए डिप्टी गवर्नर अपॉइंट हुए हैं जिनका नाम है एम के जैन, और ये रीअपॉइंट हुए हैं। इससे पहले भी ये डिप्टी गवर्नर के बोर्ड में थे और इनकी टर्म को मतलब इनको दोबारा से रीअपॉइंट किया गया है as a deputy governor of RBI, that is Reserve Bank of India. और जो और डिप्यूटी गवर्नर्स हैं इस वक्त जो करंट हैं उनका नाम है माइकल पात्रा, एम राजेश्वर राव और टी रविशंकर। टी रविशंकर जी अभी हाल ही में मतलब एक महीना पहले ही अपॉइंट हुए थे, नए नए fresh as a RBI deputy governor. और उनके साथ ये चार मतलब ये टोटल चार हैं जो डिप्यूटी गवर्नर्स हैं आरबीआई के, ठीक है। आप नाम ज़रूर याद कर लीजिएगा। और जो आरबीआई गवर्नर हैं उनका नाम है शक्तिकांता दास, ठीक है। और जो सबसे पहले आरबीआई गवर्नर थे उनका नाम है सर ऑसबॉर्न स्मिथ।
ठीक है, सर ऑसबॉर्न स्मिथ वो सबसे पहले आरबीआई गवर्नर थे। और जो सबसे पहले इंडियन आरबीआई गवर्नर थे, क्या आपको उनका नाम पता है? अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको शायद सी डी देशमुख उनका नाम, हाँ जी सी डी देशमुख उनका नाम था, जो पहले इंडियन आरबीआई गवर्नर थे। ठीक है, चलिए ये आरबीआई के बारे में था। और जो शक्तिकांता दास जी हैं ना, ये ट्वेंटी फिफ्थ गवर्नर हैं आरबीआई के, तो अभी तक पच्चीस आरबीआई गवर्नर हो चुके हैं, तो ये चीज़ ध्यान रखने वाली है। तो नेक्स्ट पे चलते हैं, वो है कि इंडिया, अभी एक और इंडेक्स लॉन्च हुआ था रिसेंटली जिसका नाम था ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स। तो इंडिया उसमें बॉटम पे लाई करता है, ठीक है, बॉटम मतलब बॉटम रैंक्स में इंडिया लाई करता है। और ये मैं आपको बताता हूँ कि ये क्यों एक तरीके से थोड़ी अच्छी खबर भी है और थोड़ी सी बुरी खबर भी है। ठीक है, ग्लोबल हाउस प्राइस इंडेक्स क्या होता है कि मतलब ये पब्लिश करती है, सबसे पहले ये बता देता हूँ, नाइट फ्रैंक एक ऑर्गेनाइजेशन इंस्टीट्यूट है नाइट फ्रैंक, ये इस इंडेक्स को पब्लिश करती है और ये मेजर करती है जो रेट फ्लक्चुएशन आती है ना, मेजर रेट फ्लक्चुएशन जो आती हैं इन हाउसिंग प्राइसेस में इन 56 कंट्रीज़ में, इसके मतलब ये उन वहाँ पे जो मेजर रेट फ्लक्चुएशन होती है इन हाउसिंग रेट में, वो उसको मेजर करती है ये सिर्फ। तो इंडिया यहाँ पे आया है फिफ्टी फिफ्थ स्पॉट पे और जापान है फिफ्टी सिक्स्थ और टर्की आया है फर्स्ट स्पॉट पे। अभी मैं एक तरीके से बताता हूँ कि ये मतलब चक्कर गया है। देखो, जो बंदे रहते हैं टेनेंट्स, जो किराएदार होते हैं, उनके लिए तो ये अच्छी खबर है। क्यों? क्योंकि उनके लिए ये किराए का जो रेट होगा, किराए का जो अमाउंट होगा वो कम हुआ है, क्योंकि इंडिया में global house price index India काफ़ी नीचे फॉल करा है, तो वहाँ पे इंडिया की मतलब इस चीज़ में रेट इंडिया का फॉल करा है, तो इस वजह से वो टेनेंट्स के लिए तो अच्छी खबर है। बट जो बात आ जाती है कि लैंडलॉर्ड्स होते हैं उनके लिए ये बुरी खबर है, क्योंकि अब उनको किराया कम मिलेगा। तो ये मतलब वो है कि पार्टली गुड और पार्टली बैड, तो अच्छी बात भी है और बुरी बात भी है, कुछ के लिए अच्छी है कुछ के लिए बुरी है इन इंडिया। और टर्की में सबसे ज़्यादा मतलब रेट मतलब चढ़ा है, बिल्कुल कम फॉल हुआ है टर्की में, और जापान में तो सबसे ज़्यादा फॉल हुआ है। ठीक है, Japan lies at fifty six spot और इंडिया जो है वो फिफ्टी फिफ्थ स्पॉट पे है। ठीक है, तो नेक्स्ट पे चलते हैं, वो है कि आयुष मिनिस्ट्री ने अभी एक नई ऐप लॉन्च की है, ये जस्ट इतना ही याद रखिएगा, उसका नाम है नमस्ते योगा। ठीक है, नमस्ते योगा, ये आयुष मिनिस्ट्री ने नई मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की है एक योगा को रेफरेंस में रखते हुए। ठीक है, तो आगे चलते हैं। World day against child labour मनाया गया अभी, world day against child labour, और वो होता है बारह जून को। ठीक है, वो बारह जून को होता है, और उसका ये सेलिब्रेट कौन करता है? ये सेलिब्रेट करता है I L O, that is international labour organisation, और ये दो हज़ार दो से मनाया जा रहा है ये दिन। ठीक है, और इसका थीम था act now end child labour. ठीक है, act now end child labour. और ये जो अभी दो हज़ार इक्कीस चल रहा है, इस ईयर में को मतलब International year for the elimination of child labour भी डिक्लेयर किया गया है। International year for the elimination of child labour for ये 2021 को ईयर ये डिक्लेयर किया गया है, ठीक है। तो नेक्स्ट खबर पे चलते हैं, वो है कि अभी एक ऑर्गेनाइजेशन है U N C T A D, ठीक है, उसकी फुल फॉर्म है United Nations Conference on Trade and Development. ये जिनीवा में इसके हेडक्वार्टर्स हैं, ठीक है, मैंने लिख रखा है यहाँ पे। और United Nation Conference on Trade and Development इसकी नई मतलब हेड अपॉइंट हुए हैं, जिनका नाम, और वो एक वुमेन है जिनका नाम है रेबेका ग्रेनस्पैन, ठीक है, Rebeca Grynspan first women head of U N C T A D. तो ये पहली महिला बनी है जिन्होंने इस इंस्टीट्यूट को मतलब हेड का मतलब हेड अपॉइंट हुई है, फर्स्ट फीमेल, फर्स्ट वुमेन। और ये इकोनॉमिस्ट हैं एक, ठीक है, और कहाँ से बिलोंग करती हैं, कोस्टा रिका, एक सेंट्रल अमेरिकन कंट्री है कोस्टा रिका, बहुत ही छोटी सी कंट्री है, वहाँ से बिलोंग करती हैं। और ये पहली वुमेन और पहली सेंट्रल अमेरिकन होंगी जो इस ऑर्गेनाइ इस इंस्टीट्यूट के हेड बनी है, ठीक है, फीमेल। और अभी इसराइल के बारे में बात करते हैं। रिसेंटली अभी मैंने पिछली वीडियो में बताया था इसराइल के नए प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं। अभी क्या हो गया, वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर भी चेंज हो गए हैं। पहले जो थे बेंजामिन नेतन्याहू, उनकी जगह अभी ली है नई नेफ्ताली बेनेट ने, ठीक है, नेफ्ताली बेटन बेनेट जो हैं ये नए प्राइम मिनिस्टर होंगे इसराइल के। और इसराइल की कैपिटल है जेरूसलेम, जो इसराइल डिक्लेयर करता है। कुछ कंट्रीज़ तेल अवीव भी अभी भी मतलब रिकॉग्नाइज करती हैं, बट इसराइल ने अपनी कैपिटल चेंज करके अब जेरूसलेम बना दी है और वहाँ की करेंसी है शकिल, ठीक है। अभी फ्रेंच ओपन के बारे में बात कर लेते हैं। तो नोवाक जोकोविच का I hope सबने नाम सुन रखा होगा इस वक्त, मतलब कमाल की फॉर्म में चल रहे हैं वो पिछले दो तीन साल से। तो उन्होंने मतलब ऐसी कुछ चीज़ है ही नहीं है जिसको मतलब उन्होंने जीता ना हो टेनिस में, ठीक है। और उसी के बारे में बात करते हैं। अभी फ्रेंच ओपन हुआ तो उसको नोवाक जोकोविच ने जीत लिया है, ठीक है। ट्वेंटी ट्वेंटी वन का जो फ्रेंच ओपन हुआ है वो नोवाक जोकोविच ने जीता है। और ये उनका nine nineteenth nineteenth grand slam था, ठीक है, नाइनटीन्थ ग्रैंड स्लैम टाइटल था ये नोवाक जोकोविच का। चार ग्रैंड स्लैम होते हैं साल में। सबसे पहले होता है ऑस्ट्रेलियन ओपन, फिर होता है फ्रेंच ओपन, फिर होता है विम्बलडन और लास्ट में होता है यूएस ओपन, ठीक है। तो इन्होंने ये उन्नीसवीं बार इन ग्रैंड स्लैम को जीता है, ठीक है। और इन्होंने हराया किसको, स्टेफेनोस सिटिस्पैस, ठीक है, स्टेफेनोस सिटिसिपैस, इनको इन्होंने हराया है। और जोकोविच जो हैं अभी करंट पहले मैन बन चुके हैं इस ओपन एरा में टेनिस के, जिन्होंने चारों ग्रांड ग्रैंड स्लैम्स को एटलीस्ट दो दो बार तो जीत रखा है सभी को, ठीक है। इसके बारे में नेक्स्ट खबर पे चलते हैं, वो है पुलित्जर प्राइज़ जो ट्वेंटी ट्वेंटी वन का मिला है मेघन मेघा राजगोपालन जी को, ठीक है। मेघा राजगोपालन ये इंडियन ओरिजिन की जर्नलिस्ट हैं, जिन्होंने ये, जिनको ये यूएसए का टॉप जर्नलिज्म अवार्ड मिला है और ये इक्कीस कैटेगरी में दिया जाता है, ठीक है। तो इन्हों इनको ये अवार्ड इसलिए मिला गया था कि जो भी चाइना में जो मास कंटे वहाँ पे जो भी वो है ना, जो उन्होंने इंफ्रास्ट्रक्चर प्रिजन्स बना रखी हैं फॉर यूगर मुस्लिम्स के लिए, उसको इन्होंने एक्सपोज करने के लिए एक कुछ रिपोर्ट्स पब्लिश करी थी, उसके रिलेटेड इनको ये अवार्ड दिया गया है मेघा राजगोपालन जी को, ठीक है। तो ये अवार्ड स्टार्ट हुआ था 1942 में और अब तब से ये अवार्ड दिया जा रहा है जिसका नाम है पुलित्जर प्राइज़, और ये 21 कैटेगरीज में ये अवार्ड दिया जाता है, अलग अलग कैटेगरीज में। और अभी रिसेंटली एक और खबर है कि Ladakh open defecation free UT बन चुकी है इंडिया की, जो बहुत ही अच्छी बात है। और नेक्स्ट खबर है कि वर्ल्ड ब्लड डोनर डे हम 14 जून को मनाते हैं, वर्ल्ड ब्लड डोनर डे, और इसका थीम था give blood and keep the world beating, ठीक है, give blood and keep the world beating. तो आज के लिए गाइस इतना ही था इस वीडियो में, ये सेकेंड वीक का था फॉर जून मंथ का। तो I hope आपको कंटेंट काफ़ी पसंद आ रहा होगा और आपको वीडियोस भी पसंद आ पसंद आ रही होंगी। मैं इतना ही कहूँगा लास्ट में कि प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करके अपने फ्रेंड्स या अपने कज़न्स के साथ शेयर करें जो भी एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं। तो thank you guys, thank you for watching, God bless you all.